नमस्कार साथियों, MCC CLASSES में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश का लेक्चर नंबर फर्स्ट, यानी कि जो पार्ट वन टू इस टाइप से आपके चलेंगे। तो अपन डेली दो वीडियो तैयार करके चलेंगे साथियों, ठीक है। अभी हिंदी का भी आपका अपलोड कर दिया जाएगा। तो अभी फिलहाल दो आ रहे हैं आपके, एक तो साइंस का आ रहा है, दूसरा जो सामान्य ज्ञान का आ रहा है, ठीक है, उसमें mp_gk में इंक्लूड करके ले रहा हूं साथियों। तो वीडियो अगर अच्छा लगे, ये पुराने जो पुराने पेपर है व्यापम द्वारा आज तक आयोजित किए गए, वो सभी हम एक एक करके डेली पढ़ेंगे दोस्तों। तो आप इनको सिर्फ सुनिए और देखिए और याद करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। बाकी अपनी तैयारी जो चल रही है उसको चलने दीजिए, ठीक है दोस्तों। तो आइए स्टार्ट करते हैं। आपके लिए एक प्रश्न है, आज mp_gk का रहेगा ये। तो आपका जो प्रश्न है आपको ये बताना है दोस्तों कि मध्य प्रदेश में वर्तमान में गृह मंत्री कौन है और वो वहां कहां से उनका चुनावी क्षेत्र है, है ना, कौन सा विधानसभा क्षेत्र है, ये आपको कमेंट करना है साथियों। तो प्लीज अगर आप अच्छे से तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज कमेंट जरूर करें, ठीक है। अगर आपको नहीं आता तो इसको सर्च कीजिए, ढूंढिए और आप कमेंट कीजिए, ठीक है। और बाकी आपने कमेंट की थी सर इस पर वीडियो बनाएं, आपने जो कमेंट की थी उस पर भी बहुत जल्दी वीडियो बन जाएंगे साथियों, है ना। थोड़ा सा समय चाहिए मुझे, लेकिन आपकी प्रॉपर पूरी मैं तैयारी करवा दूंगा, पुराने पेपर सभी में करवा दूंगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। प्रश्न है दोस्तों सबसे पहले, है ना, पंद्रह क्वेश्चन हम पढ़ने वाले हैं। ये आपको लिखा होगा, दिख रहा होगा कि डेली टॉप फिफ्टी क्वेश्चन, ठीक है, जो एमपी vyapam ओल्ड पेपर है वो वो आप करवाऊंगा मैं। ये सामान्य ज्ञान है ना, मध्य प्रदेश jail_prahari की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। पहला प्रश्न बनता है दोस्तों, कोनेरू हम्पी किस खेल से रिलेटेड है, यानी किस खेल से संबंधित है कोनेरू हम्पू हम्पी? तो ये है आपकी शतरंज से। किससे रिलेटेड है साथियों? शतरंज से, ठीक है। यानी कि एक खेल का प्रश्न भी आपका आएगा कि कौन सा खिलाड़ी किससे रिलेटेड है, ठीक है। तो करंट अफेयर में आपका जो वर्तमान जो भी खेल प्रणाली चल प्रणाली चल रही है उसको थोड़ा ध्यान रखें, ठीक। दूसरा प्रश्न है दोस्तों, पन्ना जिला किस संभाग में आता है? तो मैंने आपको ये पूरा मैप के द्वारा समझाया था ना, प्लेलिस्ट में जाके आप चेक कर सकते हैं जो नए व्यूअर्स हैं, ठीक है। तो पन्ना जिला किस संभाग में आता है? तो पन्ना जिला आता है दोस्तों सागर संभाग में। किस संभाग में आएगा? सागर संभाग में। एक बात और, सागर संभाग में अभी मध्य प्रदेश का बावनवां जिला जुड़ा है जिसका नाम निवाड़ी है, ठीक है दोस्तों, जो किससे अलग हुआ है? टीकमगढ़ से, यानी कि टीकमगढ़ भी सागर में आ गया आपका। फिर बात करेंगे दोस्तों तीसरा प्रश्न है, ताप्ती नदी का उद्गम किस श्रेणी से होता है? इस बार श्रेणी पूछ ली गई, यानी कि किस श्रेणी से होता है, ठीक है। जगह नहीं पूछी, लंबाई नहीं पूछी, अदर नाम नहीं पूछे, है ना, किस दिशा में बहती ये नहीं पूछा, ये पूछा है सतपुड़ा श्रेणी में, ठीक है। तो नदियों वाला वीडियो भी आपके मैं बना चुका हूं, प्लेलिस्ट में आप जाके देख सकते हैं दोस्तों, है ना, बहुत ही अच्छे तरह से समझाया मैंने, बहुत पुराना वीडियो हो चुका है पर आप देख सकते हैं। फिर आता है दोस्तों हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत, ठीक है, हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के इंदौर घराने का संस्थापक, इंदौर घराने के संस्थापक कौन है दोस्तों? तो ये है आपके आमिर खान। कौन है साथियों? आमिर खान, है ना। ये वर्तमान आमिर खान की बात नहीं कर रहा हूं मैं, पुराने आमिर खान की, ठीक है। अब मैं पांचों क्वेश्चन है कि दुनिया का प्रथम ग्रेनाइट मंदिर कहां पे स्थित है? तो दुनिया का पहला ग्रेनाइट जो मंदिर है उसका नाम है दोस्तों तंजावुर बृहदेश्वर मंदिर। क्या है नाम? तंजावुर बृहदेश्वर मंदिर, ठीक है। और ये तमिलनाडु के तंजावुर जिले में ही पड़ता है, ठीक है, तंजोर में। ये आपके पांच प्रश्न हो गए, देखते हैं एक बार और। कोनेरू हम्पी शतरंज, पन्ना जिला किसमें आता है? संभाग, सागर संभाग में, ठीक है। ताप्ती नदी उद्गम हुआ सतपुड़ा श्रेणी, मुल्ताई के बैतूल आप जानते होंगे। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के जो जनक है मध्य प्रदेश में, है ना, इंदौर घराने के कौन है? आमिर खान। फिर आता है दुनिया का पहला ग्रेनाइट मंदिर क्या है दोस्तों? तंजावुर बृहदेश्वर मंदिर। अगला प्रश्न है आपका, ये क्वेश्चन यहाँ पे लिख दिया मैंने कि आपको क्वेश्चन कमेंट में करना है कि वर्तमान में गृह मंत्री कौन है मध्य प्रदेश के और उनकी विधानसभा क्षेत्र क्या है, ठीक है। अगला छठे नंबर का आता है कि मध्य प्रदेश में 2011 की जनगणना के अनुसार बताना है दोस्तों कि जनसंख्या घनत्व प्रति वर्ग किलोमीटर कितना है, तो 236 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर लोग रहते हैं मध्य प्रदेश में। कब के अनुसार? 2011 की जनगणना के अनुसार, ठीक है। आगे हम बात करते हैं सातवें नंबर का, मालनपुर, ठीक है। मालनपुर एक क्या है? औद्योगिक नगर बोल सकते हैं। किस रूप में? शस्त्र इकाई। तो शस्त्र रहते हैं ना, अस्त्र और शस्त्र बोलते हैं। तो शस्त्र इकाई किस देश की साथ, यानी किस देश की सहायता से खोली गई? तो ये खोली गई दोस्तों इजराइल देश की, ठीक है। आप जो विश्व लेवल पे जितने भी देश हैं उनकी राजधानी और मुद्रा भी याद कीजिएगा, ठीक है। इजराइल की राजधानी जेरूसलम और मुद्रा न्यू शेकेल है, ठीक है। आप इसको याद कीजिए, मतलब जो पुराने हैं आपके जितने भी देश है पुराने क्या नए, ये सभी आप याद कीजिए, ठीक है। और एक आप सर्च कीजिएगा दोस्तों, नहीं तो मैं अगले वीडियो में बात करूंगा, अफ्रीका के कुछ देश हैं, है ना, आठ देश है शायद, तो उन आठों देशों की नई मुद्रा चेंज हुई है, तो किस कारण से, मतलब कौन कौन सी मुद्रा हो गई है वो भी आप याद कर लीजिएगा, ठीक है, वरना मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। फिर है मध्य प्रदेश का इक्यावनवां जिला कौन सा है? तो मध्य प्रदेश का बावनवां जिला अपन ने पढ़ लिया निवाड़ी, तो इक्यावनवां कौन सा हो गया आपका? आगर मालवा, ठीक है। और ये किस संभाग में आता है? तो ये आता है आपका उज्जैन संभाग में, ठीक है दोस्तों, शाजापुर जिले से अलग हुआ है। फिर नौवां प्रश्न है राष्ट्रीय नागरिकता रजिस्टर, ठीक है, पहली बार कब तैयार किया गया, ठीक है, एनआरसी कब तैयार की गई थी? बहुत पहले कर, कर दी गई थी उन्नीस सौ इक्यावन में, ठीक है दोस्तों, ये हो गया आपका। दसवां है मध्य प्रदेश विधानसभा भवन के वास्तुकार कौन है? तो चार्ल्स कोरिया है। कौन है साथियों? चार्ल्स कोरिया। एक बार देखते हैं कि जनसंख्या घनत्व कितना है मध्य प्रदेश में, 236 है, है ना। मालनपुर में जो शस्त्र इकाई स्थापित की गई वो इजराइल और इजराइल की मदद से की गई, ठीक है। आ, फिर मध्य प्रदेश का इक्यावन जिला आगर मालवा जो कि उज्जैन संभाग में आता है। एनआरसी कब तैयार की गई थी? पहली बार दोस्तों उन्नीस सौ इक्यावन में। फिर आता है मध्य प्रदेश विधानसभा भवन के वास्तुकार कौन थे? चार्ल्स कोरिया थे, ठीक है। आगे के प्रश्न में आपको बताता हूं अभी।
आगे बात करते हैं दोस्तों, आगे प्रश्न आता है आपका कि पहला जो ग्यारहवें नंबर का है कि चंबल नदी पर बनाया गया पहला बांध कौन सा था, यानी कि चंबल नदी पे जो बांध बना है वो सबसे पहला बांध कौन सा था। बहुत सारे बांध बने हुए हैं ना, आपको भी जानकारी है, पर इसमें सबसे पहला था आपका गांधी सागर बांध। कौन सा था दोस्तों? गांधी सागर बांध सबसे बड़ा, मतलब सबसे पहला बांध था चंबल नदी पे, ठीक है। फिर आता है दोस्तों दूसरा प्रश्न, पोमल हॉर्स। क्या है दोस्तों? पोमल हॉर्स, ये एक शब्द है दोस्तों, ये पूछा गया था कि किस खेल से संबंधित है, तो ये है आपका जिम्नास्टिक से रिलेटेड। किससे है दोस्तों? जिम्नास्टिक से रिलेटेड है। फिर आएगा आपका तेरहवें नंबर का कि मध्य प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल, ये तो आपको जानकारी होगी दोस्तों, तो मध्य प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल है आपकी सरला ग्रेवाल, ठीक है। अभी मैं लास्ट में आपको कुछ बताऊंगा कि किस टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं, तो बने रहिएगा साथियों। फिर आता है मुरैना का मध्य प्रदेश, सॉरी हाँ, मुरैना मध्य प्रदेश के किस संभाग के अंतर्गत आता है? तो मुरैना मध्य प्रदेश के दोस्तों ये आता है आपका चंबल संभाग के अंतर्गत। किसके अंतर्गत आएगा? चंबल संभाग के अंतर्गत आता है। मुरैना की गजक प्रसिद्ध है साथियों, आपको याद रखना है। और मुरैना का नाम मोर पक्षी के नाम से पड़ा है और यह है मध्य प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला है, ठीक है दोस्तों। आगे बात करेंगे पंद्रह नंबर की, गरीबी उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस, ठीक है। गरीबी उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाते हैं सत्रह अक्टूबर के दिन, ठीक है दोस्तों। तो ये आपके प्रश्न हो गए। चंबल बांध है जो चंबल नदी पे पहला बांध बना था, गांधी सागर बांध, पोमल हॉर्स से आपका जिम्नास्टिक हो गया, पहली महिला राज्यपाल सरला अग्रवाल होगी, और मुरैना आपका चंबल जिले में संभाग में आता है। गरीबी उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस सत्रह अक्टूबर, ठीक है। और मुरैना जो जिला है चंबल संभाग का मुख्यालय भी है, ठीक है दोस्तों। अब जो ये प्रश्न मैं करवा रहा हूं ना, एक दिन में सिर्फ पंद्रह प्रश्न अपने चल रहे हैं दोस्तों, ठीक। ये एक आधार है अपना कि इस टाइप के भी प्रश्न पूछे गए। तो अपने को क्या करना है, दिवस है तो दिवस सभी याद कर लेना है, किस संभाग में कौन सा जिला आता है, कब कब ये जिले बने आपके, कब कौन सा संभाग बना, मध्य प्रदेश में प्रथम प्रथम करके जितनी भी चीजें मिले सारी आप पढ़ सकते हैं दोस्तों, ठीक है। फिर कौन सा खिलाड़ी किससे रिलेटेड है या कौन सी शब्दावली किस खेल से रिलेटेड है, ये आपके प्रश्न हो गए, ठीक है। इसमें आपका नदियों से रिलेटेड प्रश्न बहुत ज्यादा आते हैं, जनजातियों से रिलेटेड आते हैं। जो भी हम ने प्रश्न किए हैं उनका थोड़ा बिल्कुल माइंड में रखे, आपको याद रखना है दोस्तों, क्योंकि आपका सिलेक्शन में बता दूं दो ही चीजें करवाने वाली है। कौन कौन सी करवाने वाली है, आप ही मैथ्स भी कर लोगे, जो मैथ्स के धुरंधर है बहुत सारे रहते हैं, ठीक है। फिर आपका आता है इंग्लिश और हिंदी भी बहुत सारे लोग कर लेते हैं, पर जो सिलेक्शन है आपका वो जीके और जीएस है ना, यानी कि सामान्य विज्ञान और सामान्य ज्ञान ही करवाएगा, तो थोड़ा इन पे भी बने रहिएगा दोस्तों, ठीक है। मेरा वीडियो प्लीज अगर अच्छा लगे तो शेयर कीजिएगा दोस्तों, ठीक है, और नहीं लगे तो नहीं करना, ठीक। तो ये आपका वीडियो यहाँ पे कंप्लीट होता है, डेली आपकी टेस्ट सीरीज आएगी, लेकिन क्वेश्चंस का आंसर जरूर देना दोस्तों। धन्यवाद साथियों।